पहलवानों के आरोपों पर खेल मंत्रालय का बड़ा एक्शन, कुश्ती फेडरेशन के सहायक सचिव विनोद तोमर को किया सस्पेंड।
खेल मंत्रालय को कुश्ती संघ का जवाब, WFI ने कहा आरोपों में कोई सच्चाई नहीं, पहलवानों का धरना बड़ी साजिश।
विवादों के बीच खेल मंत्रालय का बड़ा फैसला, गोंडा में नेशनल ओपन रेसलिंग चैंपियनशिप को किया रद्द।
महाठग सुकेश चंद्रशेखर का नया लेटर आया सामने, नोरा फतेही पर लगाए गंभीर आरोप, पत्र में लिखा नोरा चाहती थी मैं जैकलिन को छोड़ दूं।
आज डी जी पी आई जी पी सम्मेलन में पी एम मोदी का संबोधन, साइबर सुरक्षा, जम्मू कश्मीर जैसे मुद्दों पर होगा मंथन।
जम्मू के नरवाल में धमाके के बाद तलाशी अभियान जारी, सेना और पुलिस टीमों की जांच जारी, धमाकों में नौ लोग घायल हुए थे।
एल जी मनोज सिन्हा ने की घायलों को पचास पचास हजार मदद की घोषणा। जम्मू कश्मीर के बी जे पी अध्यक्ष ने अस्पताल पहुंचकर घायलों से मुलाकात की।
श्रीनगर
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
में भूस्खलन के बाद जम्मू श्रीनगर हाईवे काफी देर तक बंद रहा, पहाड़ से बड़े बड़े पत्थर अचानक सड़क पर आ गए थे।
कश्मीर के ऊपरी इलाकों में भारी बर्फबारी, बड़ी संख्या में गुलमर्ग पहुंच रहे हैं पर्यटक। स्नोफॉल के कारण श्रीनगर जम्मू हाईवे बंद।
बर्फबारी के बाद उत्तराखंड के औली में बढ़ने लगे पर्यटकों की संख्या, जोशीमठ के धसाव की वजह से नहीं आ रहे थे पर्यटक।
पहाड़ी इलाकों में भारी बर्फबारी के आसार, पश्चिमी विक्षोभ का रहेगा प्रभाव। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश की संभावना।
दिल्ली एन सी आर में शीतलहर से राहत, न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी, आज बारिश होने की संभावना।
राजस्थान के सीकर में सर्दी का असर, न्यूनतम तापमान पांच डिग्री दर्ज किया गया। कई इलाकों कई इलाकों में छाया रहा कोहरा।
जैसलमेर में शीतलहर का प्रकोप जारी, खेत में फसलों पर जमी बर्फ की चादर, सर्दी से फसलों को हो रहा नुकसान।
उपेंद्र कुशवाहा के बी जे पी में जाने की अटकलों पर बोले नीतीश, सबको अपना अपना अधिकार है, उनके मन में क्या है ये वही जाने।
गृहमंत्री अमित शाह के बिहार दौरे पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का तंज, कहा बिहार में कट्टरपंथ के लिए कोई जगह नहीं।
फिल्म पठान के विवाद पर बोले असम के सी एम, कौन शाहरुख खान, मैं उनके बारे में नहीं जानता।
राहुल गांधी की इमेज पर बोले शशि थरूर, भारत जोड़ो यात्रा से छवि में बदलाव आया, बी जे पी ने छवि खराब करने की कोशिश की थी।
राजस्थान कांग्रेस में आपसी खींचतान पर बोले शशि थरूर, पायलट और गहलोत को बताया कांग्रेस का जिताऊ नेता, बोले चुनाव में दोनों को साथ काम करना होगा।
राजस्थान कांग्रेस में तनाव पर बी जे पी का तंज, मनजिंदर सिंह सिरसा बोले राहुल गांधी के इशारे पर हो रहा है गहलोत और पायलट का विवाद।
दिल्ली में आम आदमी पार्टी और एल जी के बीच में फिर तनाव। एल जी ने मुख्यमंत्री केजरीवाल से मिलने से इनकार किया। आम आदमी पार्टी का आरोप, काम नहीं करने दे रहे हैं एल जी।
दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल पर निशाना साधा, कहा उपराज्यपाल को टीचरों और बच्चों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए।
आम आदमी पार्टी के नेता दिलीप पांडे ने उपराज्यपाल पर साधा निशाना, कहा उपराज्यपाल गुंडागर्दी से चला रहे हैं सरकार।
दिल्ली के तुगलकाबाद में बी जे पी के खिलाफ आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन, झुग्गियों पर बुलडोजर चलाने के नोटिस को लेकर हुआ प्रदर्शन।
दिल्ली में गणतंत्र दिवस की तैयारियां जारी, फुल ड्रेस रिहर्सल की तैयारियां, दिल्ली में सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम।
वायुसेना की पूर्वी कमान फरवरी में करेगी युद्धाभ्यास, लड़ाकू जेट, हेलीकॉप्टर समेत कई हथियारों का होगा परीक्षण। अरुणाचल और सिक्किम में चीन का सामना करती है पूर्वी कमान।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया एन सी सी गणतंत्र दिवस शिविर का दौरा, कहा देश को एन सी सी पर गर्व, जवानों को रक्षा मंत्री ने पदक भी दिए।
कोलकाता में पुलिस और इंडियन सेक्युलर फ्रंट के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प, पुलिस ने I S F कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया। I S F पर टी एम सी के दो दफ्तर पर बम फेंकने का आरोप।
दिल्ली पुलिस ने छह शराब तस्करों को किया गिरफ्तार, कई शराब की बोतलें बरामद, तीन कार और एक स्कूटी भी जब्त।
गाजियाबाद में पति ने पत्नी के प्रेमी की हत्या की, लाश को कई टुकड़ों में काटा। पुलिस ने पति पत्नी को गिरफ्तार कर जांच शुरू कर दी है।
यू पी के नोएडा में मारपीट का वीडियो वायरल, रॉड, कुर्सी और मेज से हुई मारपीट, गाड़ी से स्टंट करने से रोकने पर मारपीट का आरोप।
बिहार के बारा में टला बड़ा ट्रेन हादसा, दो हिस्सों में बटी चलती मालगाड़ी, ट्रेन के वैगन को जोड़कर उसे रवाना किया गया।
तेलंगाना के कामारेड्डी में हिंदू संगठनों का प्रदर्शन, राज्य में लव जिहाद के मामले बढ़ने के आरोप लगाए, पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को खदेड़ा।
मैनपुरी में बी जे पी नेता की दबंगई, जमीन विवाद में बी जे पी नेता के भाइयों ने की ताबड़तोड़ फायरिंग, पांच लोग घायल।
दमोह में नशे में धुत महिला ने मचाया जमकर उत्पात, बीच सड़क पर हंगामा किया, मौके पर पति ने पुलिस को बुलाया।
बी जे पी नेता किरीट सोमैया ने बी एम सी पर आरोप लगाया, कहा बी एम सी ने कोरोना काल में भ्रष्टाचार किया।
बी एम सी ने किरीट सोमैया के आरोपों का खंडन किया, बी एम सी ने भ्रष्टाचार के आरोप को गलत बताया।
महाराष्ट्र के पालघर में एम एन एस कार्यकर्ताओं ने डॉक्टर से की मारपीट, सामने आया डॉक्टर की पिटाई का वीडियो।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने एम एन एस नेता धनंजय मुंडे से की मुलाकात, धनंजय मुंडे के घर पर हुई मुलाकात।
छत्तीसगढ़ के जांजगीर में बी जे पी नेता नारायण चंदेल के बेटे पर रेप का मामला दर्ज, कांग्रेस ने जमकर किया प्रदर्शन।
यू पी के कानपुर में अवैध कब्जा हटाने गई नगर पंचायत की टीम पर हमला, घायलों का अस्पताल में जारी है इलाज।
यू पी के सहारनपुर में अवैध पशु तस्करी के खिलाफ कार्रवाई, पुलिस ने जब्त की पशुओं के मीट से भरी गाड़ियां।
महाराष्ट्र के तालेगांव में पुलिस ने डकैतों को किया गिरफ्तार, सोने के गहने समेत दो पिस्टल बरामद किए।
यूपी के सहारनपुर में पुलिस ने लूटपाट करने वाले चार अपराधियों को गिरफ्तार किया, पिस्टल समेत कई धारदार हथियार जब्त।
बिहार के मुजफ्फरपुर में बांध के पास मिला शव, पुलिस कर रही है मामले की जांच।
बिहार के मुजफ्फरपुर में पार्टी में फायरिंग, पुलिस ने ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया।
यूपी के कासगंज में शख्स ने दर्ज कराई लूटपाट की झूठी शिकायत, पुलिस ने शख्स को किया गिरफ्तार।
यूपी के कौशाम्बी में जमीनी विवाद में दो महिलाओं की पिटाई, पुलिस कर रही है मारपीट करने वालों की तलाश।
राजस्थान के उदयपुर में पुलिस ने तीन बदमाशों को किया गिरफ्तार, चोरी के आरोप में किया गिरफ्तार।
राजस्थान के अलवर में कपड़े की दुकान में लगी भीषण आग, फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू किया।
राजस्थान के हनुमानगढ़ में पेट्रोल पंप पर लूटपाट, पुलिस ने आरोपियों को किया गिरफ्तार।
बिहार के भागलपुर में पुलिस ने शख्स को अपहरणकर्ताओं के चंगुल से छुड़ाया, तीन अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया।
राजस्थान के झुंझुनू में मंदिर में चोरी, सामने आया मामले का वीडियो, पुलिस कर रही है मामले की जांच।
राजस्थान के धौलपुर में ट्रक और टेम्पो में जोरदार टक्कर, हादसे में छह लोग घायल।
बिहार के बेतिया में इलाज के दौरान गर्भवती महिला की मौत हुई, परिजनों ने जमकर हंगामा किया।
बिहार के गोपालगंज में संदिग्ध परिस्थिति में कैदी की मौत, परिजनों ने जेल प्रशासन पर इलाज न कराने का आरोप लगाया।
बिहार के नवादा में पुलिस ने अपहरण करने वाले चार बदमाशों को गिरफ्तार किया, चालीस लाख की मांगी थी फिरौती।
मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में भीषण सड़क हादसा, बाइक सवार युवक की मौत।
यूपी के मिर्जापुर में नीलगाय की बाइक सवार से टक्कर, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है वीडियो।
हरियाणा के गुरुग्राम में गैंगस्टर के घर चला बुलडोजर, अवैध संपत्ति पर नगर निगम ने चलाया बुलडोजर।
छत्तीसगढ़ के दुर्ग में चलती बाइक पर कपल का रोमांस, पुलिस कर रही है मामले की जांच।
झारखंड के साहिबगंज में अवैध खनन के खिलाफ कार्रवाई, खनन टास्क फोर्स ने छापेमारी की।
यूपी के प्रतापगढ़ में मछुआरों के जाल में फंसी डॉल्फिन, गांव वालों ने किया डॉल्फिन का रेस्क्यू।
यूपी के उन्नाव में लूटपाट करने वाले गिरफ्तार, अठारह जनवरी को की थी लूटपाट।
दिल्ली पुलिस ने ए टी एम से चोरी करने वाले को गिरफ्तार किया, बदमाशों से पिस्टल समेत जिंदा कारतूस बरामद।
यूपी के बुलंदशहर में छात्रों के दो गुटों में मारपीट, कई छात्र घायल, पुलिस कर रही है मामले की जांच।
यूपी के बाराबंकी में कानूनगो के मुंशी ने खुद को लगाई आग, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ वीडियो।
यूपी के हरदोई में कुएं में गिरी गाय का रेस्क्यू किया गया, फायर ब्रिगेड और पुलिस ने रेस्क्यू किया।
यूपी के हरदोई में ट्रक से टकराई बाइक, दो युवकों के मौके पर मौत हुई।
यूपी के सीतापुर में घर में लगी भीषण आग, बुरी तरह झुलसे दो लोग, मवेशियों की हुई मौत।
पंजाब के मोगा में चाइनीज मांझे के खिलाफ कार्रवाई, पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया।
सड़क में धंसी पंजाब रोडवेज की बस, बस में सवार थे छत्तीस लोग, सभी यात्री सुरक्षित।
हरियाणा के पानीपत में केमिकल टैंकर में वेल्डिंग के, के करते वक्त ब्लास्ट हुआ, दो लोगों की मौत हुई, दो लोग घायल हुए।
मध्य प्रदेश के गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने ट्रॉली पलटने से घायल हुए लोगों से मुलाकात की, अस्पताल जाकर घायलों से मिले।
मुंबई में सुशांत सिंह राजपूत के जन्मदिन पर विशेष सभा का आयोजन, सुशांत के पिता ने समर्थकों को धन्यवाद कहा।
झारखंड के कोडरमा में महिलाओं के लिए ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन, तीन सौ से ज्यादा महिलाओं ने हिस्सा लिया।
चीन की अस्सी प्रतिशत आबादी कोरोना संक्रमित, दूसरी लहर आने की संभावना कम, सरकार से जुड़े विशेषज्ञ का दावा।
पाकिस्तान के पी एम शहबाज शरीफ पर भड़के इमरान खान, बोले पैसों के लिए भारत के सामने गिड़गिड़ा रहा है पाकिस्तान।
राजनीतिक संकट के बीच पेरू में विरोध प्रदर्शन जारी है। पुलिस ने राजधानी लीमा में यूनिवर्सिटी पर छापा मारा, दो सौ लोगों को हिरासत में लिया।
इटली के लाजियो क्षेत्र में ऊंची समुद्री लहरों में फंसता दिखा जहाज, दूसरे वीडियो में जहाज में पानी घुसता दिखा।
बाल्कन क्षेत्र में भारी बारिश से बिगड़े हालात, अल्बानिया में बाढ़ जैसी स्थिति है, कई घरों को खाली करा लिया गया, पानी की सप्लाई बंद हुई।
रूस में लूनर न्यू ईयर की धूम, मॉस्को में चीनी लोगों ने मनाया जश्न।
ऑस्ट्रेलिया में भी मनाया जा रहा है लूनर न्यू ईयर, सिडनी की सड़कों पर लायन डांस परफॉर्मेंस की दी गई।
स्वीडन के स्टॉकहोम में टर्की के खिलाफ प्रदर्शन, कुर्द समुदाय के लोगों ने मार्च निकाला।
स्वीडन में टर्की दूतावास के सामने धार्मिक ग्रंथ जलाने पर बवाल, टर्की ने स्वीडन के राजदूत को किया तलब।
पुर्तगाल के लिस्बन में एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट का मार्च, जानवरों के अधिकारों का समर्थन किया। लोगों का मानना है पालतू जानवरों के साथ दुर्व्यवहार करना अपराध है।
फ्रांस में पेंशन सुधार स्कीम के खिलाफ प्रदर्शन, पेरिस में सरकार के खिलाफ नारेबाजी।
स्पेन की समाजवादी सरकार का विरोध, मैड्रिड में हजारों लोगों का प्रदर्शन, सरकार पर संविधान को कमजोर करने का आरोप।
नीदरलैंड्स में मनाया गया नेशनल ट्यूलिप डे, एम्स्टर्डम के गार्डन में दो लाख ट्यूलिप के फूल लगाए गए।
ज़ेलेंस्की ने कीव का किया दौरा, हेलीकॉप्टर हादसे में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी।
वेस्ट बैंक में इजरायली सेना ने फिलिस्तीनी को गोली मारी है, कथित तौर पर इजरायली नागरिक को चाकू मारने की कोशिश की थी।
रूस में सोवियत संघ संस्थापक लेनिन की निन्यानवेवीं पुण्यतिथि मनाई गई, रेड स्क्वायर पर दी गई श्रद्धांजलि।
यूक्रेन में रूस के हमले जारी है, दोनेत्स्क के गांव में दागी मिसाइल, कई घरों को पहुंचा नुकसान।
नेटो देशों से मदद की गुहार लगा रहे यूक्रेनी सैनिक, बाखमुत में तैनात सैनिकों ने टैंकों की मांग की है।
दूसरे वनडे मैच में भारत ने न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराया, सीरीज में बनाई दो शून्य की अजय बढ़त।
दूसरे वनडे में भारतीय गेंदबाजों का शानदार प्रदर्शन, शमी ने लिए सबसे ज्यादा तीन wicket, player of the match का अवार्ड मिला।
वनडे रैंकिंग में तीसरे नंबर पर आई टीम इंडिया, ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ा, नंबर वन बनने से सिर्फ एक जीत दूर।
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।